हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो स्वागत है आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पे। देखिए, आप इस क्वेश्चन को मत देखिए, आज इस वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, इस कंसेप्ट को पूरी डिटेल में समझेंगे। जिस जो भी ये वीडियो देख रहा है, मैं बोलता हूं वो आज कुछ ना कुछ नया सीख के जाएगा। देखिए, एक क्वेश्चन है, ये हर बार इस टाइप का क्वेश्चन CSIR NET में आपको देखने को मिलता है, दो या चार नंबर का। जबकि मैं ये बोल, बहुत से स्टूडेंट्स ने क्या किया होगा, इस क्वेश्चन को ही छोड़ दिया होगा। दिसंबर 2019 का ये क्वेश्चन है, बट मैं बोलता हूं इससे आसान क्वेश्चन नहीं था कोई, इससे आसान कोई क्वेश्चन नहीं था। क्वेश्चन तो हो जाएगा, क्वेश्चन को तो देखिए भी मत आप। उससे पहले हमें समझना क्या है इसको कि हार्ड और सॉफ्ट का जो सबके एक दिमाग में बना होता है कि इनको याद कैसे करें, hard acid soft, soft hard, कैसे क्या होता है, ये लफड़ा क्या है, आज इसका समाधान यहां होने वाला है। ये खाली स्पेस है ना जो, इसके अंदर आज इसका समाधान हो जाएगा। क्वेश्चन को तो बाद की बात है, क्वेश्चन तो बाद में हो जाएगा। क्वेश्चन में तो एग्जामिनर ने ये बोला कि आपको चार रिएक्शन दी और ये बोला कि राइट साइड या फॉरवर्ड डायरेक्शन में कौन सी नहीं जाएगी, ये बताना था चार रिएक्शन में। तो ये आप जब भी बता सकते हो जब आपको पता हो। जैसे कि मेरे पास ये दो मार्कर है, जैसे कि मेरे पास दो मार्कर है, तो उसी टाइप से यहां भी दो दो एलिमेंट्स है, एक आर्सेनिक है, एक सल्फर है, या लेंथेनम है, कार्बोनेट है, इस टाइप से। मान लीजिए अगर इन दोनों की बॉन्डिंग स्ट्रोंग है, अगर इन दोनों की बॉन्डिंग स्ट्रोंग है पहले रिएक्टेंट में, तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्यों जाएंगे, रिएक्शन नहीं होगी। अगर ये पहले से स्ट्रोंगली बाइंड है और उसके बाद बनने वाले ये दोनों आपस में अगर स्टेबल है या स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग नहीं है तो, तो इसको समझना कैसे है, अगर हमारे पास एक हार्ड एसिड है और दूसरा हार्ड बेस है तो उनकी इंटरेक्शन क्या होगी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग होगी और उनको तोड़ना मुश्किल है, मतलब वो आपस में टूटेंगे नहीं, उनका बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा। अगर दोनों क्या है, एक हार्ड एक सॉफ्ट है, तो ये बोलेगा नहीं भाई, हार्ड वाला बोलेगा नहीं सॉफ्ट वाले के साथ नहीं रहना, ये क्या होंगे, टूटेंगे आपस में। एक हार्ड एक सॉफ्ट तो ब्रेक होगा, अगर हार्ड हार्ड है तो कभी ब्रेक नहीं होगा, सॉफ्ट सॉफ्ट है तो ब्रेक नहीं होगा, क्योंकि हार्ड सॉफ्ट और सॉफ्ट हार्ड की इंटरेक्शन क्या होती है, स्ट्रॉन्ग। अब बात आती है कि हमें कैसे पता चले कि कौन हार्ड है कौन सॉफ्ट है, तो उसका समाधान आपके लिए मैं लेके आया हूं। देखिए, आपको थोड़ा सा एफर्ट करना है, बाकी मैं आपको ऐसे तरीके से याद करवाऊंगा कि आप भूलोगे नहीं। हार्ड बेस और सॉफ्ट बेस तो बिल्कुल आसान तरीके से आपको याद करवा दूंगा। इसमें थोड़ा सा आपको जो हार्ड एसिड और बेस करेंगे ना, इसमें आपको थोड़ा सा मेहनत करना है, बिल्कुल थोड़ा सा, बस आप साथ बने रहोगे तो आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। और वीडियो अगर पसंद आ जाए दोस्तों तो लाइक जरूर करके जाना है। तो देखिए, सबसे पहले हम हार्ड एसिड की बात करें तो जब भी एसिड की बात आएगी ना तो आपको पॉजिटिव स्पीसीज मिलेगी जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा। न्यूट्रल भी मिल सकती है, बट जनरली केस में जैसे यहां एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा, हमें पता है, तो हमें क्या मिलने वाला है पॉजिटिव स्पीसीज में। पॉजिटिव में अगर साइज छोटा हुआ तो वो हार्ड होगा, अगर साइज बड़ा है तो और उसके ऊपर चार्ज कम है, अगर साइज बड़ा है चार्ज कम है तो वो सॉफ्ट में जाएगा, अगर साइज बड़ा है और उसके ऊपर चार्ज भी बड़ा है, जैसे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में हो गया तो वो हार्ड में रहेगा। अब याद कैसे करना, देखिए सबसे पहले क्या करोगे, एच पॉजिटिव, छोटा भी है और साइज में और इस पे पॉजिटिव चार्ज भी है। अब बात करते हैं जैसे पीरियोडिक टेबल के अंदर आप क्या करते हो, फर्स्ट ग्रुप जो हमारा है उसके अंदर क्या होता है, फर्स्ट फर्स्ट ग्रुप के अंदर क्या होती है, जैसे आपने याद किया होगा लीना की रब से फरियाद, लिथियम पोटेशियम सोडियम, वही सारे लीना की पोटेशियम और रब से, ये सारे क्या हैं, हार्ड। क्या है ये सारे, हार्ड। ये सारे के सारे क्या हैं, हार्ड। आपको कैसे याद रखना है, पीरियोडिक टेबल की फर्स्ट ग्रुप का कोई भी मेटल मिले, लीना की रब से फरियाद, फरियाद को छोड़ देना है, रेडियो एक्टिव है तो यहां तक अपने को रखना है। उसके बाद ग्रुप नंबर टू, बेटा टू पॉजिटिव, मांगे टू पॉजिटिव, car two positive, scooter two positive, ये सारे के सारे क्या है, हार्ड है। ये सारे के सारे हार्ड ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप टू। उसके बाद आपको क्या याद रखना है, manganese M N two positive. देखिए इसको याद रख लेना भाई, मैंगनीज टू पॉजिटिव में क्या है, याद क्यों रखना है, क्योंकि अगर हम बाकी थ्री डी मेटल्स की बात करेंगे ना, चाहे वो जैसी देखिए यहां प्लस टू चार्ज में है ये, और प्लस टू में प्लस टू चार्ज में, और इसको हम हार्ड की कैटेगरी में रख रहे हैं। अगर यहां हमारे पास क्या हो, आयरन होगा तो प्लस थ्री में होगा, कोबाल्ट होगा तो प्लस थ्री में होगा, क्रोमियम होगा तो प्लस थ्री में होगा, और मैं बोल दूं स्कैंडियम होगा तो प्लस थ्री में होगा। ठीक है दोस्तों, इसके साथ ही आप इसमें लिख लीजिए एल्यूमिनियम थ्री प्लस, आलू और आर्सेनिक, नाना पाटेकर, ऐश्वर्या, सब बिंदास। ये पढ़ते हैं हम किसके अंदर, नाइट्रोजन फैमिली के अंदर। तो ऐश्वर्या को रखना है यहां, नाइट्रोजन फैमिली की जो आर्सेनिक है उसको क्या रखना है, हार्ड के अंदर। और यहां हमारे पास इसके अंदर बचा कौन सा, उसके बाद एल्यूमिनियम के बाद इसको लिख लीजिए आप लेंथेनम थ्री पॉजिटिव। और अगर हम बात करें, अगर मैंने बोला था अगर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है, मान लीजिए मैं लिख देता हूं सीरियम फोर पॉजिटिव, तो ये तो ना लिखने की बात है, प्लस चार वाले तो क्या होंगे, हार्ड होंगे, पॉजिटिव है तो एसिड होंगे, हार्ड एसिड। जैसे titanium four positive, zirconium four positive, कुछ भी लिख सकते हो चार वाले। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगर हम बात करें सॉफ्ट की, तो सॉफ्ट के अंदर हमारे पास क्या आएगा, सोना और चांदी, ए यू ए जी, सोना चांदी। इसके साथ मरकरी आपको जहां भी दिखाई दे, मरकरी का कोई भी कॉम्प्लेक्स आपको दिखाई दे दे, H G two two positive, C S three H G, कुछ भी मरकरी सॉफ्ट होता है, आपने देखा होगा किसके अंदर, थर्मोमीटर के अंदर। उसके बाद आपके पास यहां होगा मरकरी के पास कैडमियम टू पॉजिटिव और platinum two positive, P D two positive, और एक इसको एक्सेप्शनल को याद रख लेना, पी टी फोर पॉजिटिव भी इसमें ही आएगा, पी टी फोर पॉजिटिव। यहां इतना इतने से आपका काम चल जाएगा। लिखने को आप आयोडीन और ब्रोमीन भी यहां लिख सकते हो, I two B F three, B S three, ये न्यूट्रल वाले आप एक दो याद रख सकते हो। बी एस थ्री क्या होता है, soft acid. अब बात आती है बॉर्डर लाइन वाले की। बॉर्डर लाइन यहां मैंने बोला था आर्सेनिक, बचा कौन, एंटीमनी और है बिस्मिथ, एंटीमनी और है bismuth, B I three positive, antimony S B three positive.
अब देखिए एंटीमनी बिस्मिथ आ चुके हैं। अब देखिए यहां जो प्लस थ्री में थे ना, थ्री डी मेटल्स के जो प्लस थ्री के थे, अब वो किसमें हो जाएंगे, प्लस टू के अंदर। Iron two positive, cobalt two positive, nickel two positive, zinc two positive. अब देखिए zinc two positive, zinc two positive में है, साइज छोटा। डाउन द ग्रुप जाते हैं तो साइज इनका क्या करेगा, जो नीचे वाले हैं वो इजीली पोलराइज होंगे, इजीली पोलराइज होंगे तो वो किसमें जाएंगे, जिंक और कैडमियम। थोड़ा साइज बड़ा होगा इसके कंपैरिजन में, जिंक के कंपैरिजन में साइज बड़ा होगा तो वो क्या होंगे, सॉफ्ट होंगे, कैडमियम और मरकरी। जिंक क्या होगा, टू पॉजिटिव क्या होगा, बॉर्डर लाइन केस। अब बात आती है हमारे पास सॉफ्ट हार्ड बेस, इनको आसान करना, याद करना बहुत ही आसान है, और सॉफ्ट बेस इनको तो बेहद ही आसान है याद करना। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन को पकड़िए, हेलोजन फैमिली को। डाउन द ग्रुप जाएंगे क्या होगा, साइज बढ़ेगा, पोलराइजेबिलिटी बढ़ेगी, तो क्या होगा इनका, क्या होगा, पोलराइज इजिली होगा, तो उतना इजिली क्या होगा, सॉफ्ट होगा। तो फ्लोरीन और क्लोरीन क्या होंगे, हार्ड, और यहां क्या हो जाएगा हमारे पास, आयोडीन, और ब्रोमीन क्या हो जाएगा, बॉर्डर लाइन केस। जितना बड़ा साइज उतना सॉफ्ट, नेगेटिव चार्ज है तो बेस हो जाएगा, पॉजिटिव वाला है तो एसिड हो जाएगा। इसके अंदर इसको याद रख लेना, एच नेगेटिव को, इसमें कईयों को कंफ्यूजन होता है कि किसमें रखना है, सॉफ्ट। अब देखिए, अब आते हैं ऑक्सीजन फैमिली के ऊपर। पानी O H negative, R O H, O two negative, R O negative. देखिए जहां भी आपको ऑक्सीजन दिखाई देना उसको आंख बंद करके आप हार्ड में रख देना। आंख बंद करके किसमें रखना है, हार्ड में। अगर हम डाउन द ग्रुप ऑक्सीजन से सल्फर पे जाएंगे तो जहां सल्फर दिखे उसको किसमें रखना है हमें, सॉफ्ट के अंदर। तो मैं लिखता हूं H two S, R S negative, S H negative, और साथ में मैं यहां लिख देता हूं एस टू नेगेटिव सल्फाइड। जितने सल्फर वाले दिखे कहां लिखना है उनको, सॉफ्ट के अंदर। उसके बाद बात आती है हमारे पास carbonate, C O three negative, S O four two negative, phosphate P O four three negative. देखिए भर भर के ऑक्सीजन है, तीन चार तीन, ठीक है दोस्तों। और यहां मैंने क्या लिखा, S two O three two negative, और यहां मैं लिख रहा हूं S O three two negative. अब देखिए याद कैसे रखना है, यहां कार्बोनेट, सल्फेट, फॉस्फेट सारे के सारे ऑक्सीजन क्या है, तीन चार ऐसे हैं। इसके बाद देखिए कार्बोनेट में जैसे ही हमने कार्बन से सल्फर किया, थोड़ा सा सॉफ्ट है, साइज बड़ा है, तो ये क्या हुआ, ना तो हार्ड में गया ना सॉफ्ट में रहा, ये क्या हो गया, बॉर्डर लाइन केस। बट जैसे इसके अंदर एक और सल्फर ऐड किया तो सॉफ्ट वाला करेक्टर ज्यादा आ जाएगा, क्या हो जाएगा, सॉफ्ट। तो यहां से ऐसे याद रखना है। उसके बाद एन ओ थ्री नेगेटिव, और हमारे पास यहां लिख लीजिए आप C L O four negative, oxygen भर भर के हैं, या नाइट्रोजन भी है छोटा साइज और साथ में ऑक्सीजन भी है। और यहां हमारे पास क्या हो जाएगा, N O two negative, N O two negative, एक ऑक्सीजन कम कर दोगे। और यहां हमारे पास लिख लेना साइनाइड और सी ओ, इनको याद रख लेना। कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होती है, सॉफ्ट बेस होती है। उसके बाद देखिए अगर हमारे पास एन एच थ्री दिया हो नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन दिया हो, N H two H four दिया हो, या आर एन एच टू दिया हो, ये सारे क्या होंगे हमारे पास, हार्ड वाली कैटेगरी में आएंगे। और इधर हम बात करेंगे तो इससे ऊपर नाइट्रोजन के बाद क्या आएगा, फॉस्फोरस, तो वो क्या हो जाएगा P R three, arsenic P A S R three, या हम सी टू एच फोर लिख सकते हैं, अल्कीन भी इसी के अंदर है आएगा। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। तो देखिए अब क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं, लिखना स्टार्ट कीजिए। आर्सेनिक बोला था ऐश्वर्या किस में रखोगे, हार्ड क्या है, एसिड, ये रहा हार्ड एसिड। सल्फर जहां भी दिखे उसको क्या बोलना है, soft, हार्ड soft. यहां मरकरी soft, oxygen जहां भी दिखे हार्ड, एक हार्ड एक soft, एक soft एक हार्ड। ये बोलेगा नहीं भाई मुझे मेरा भाई मिल रहा है soft वाला, मैं जा रहा हूं, इससे निकला ये, इससे मिला और बना क्या हमारे पास, H G S, soft soft, ये हार्ड हार्ड। मतलब ये रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी क्योंकि हार्ड soft से ज्यादा कौन सी इंटरेक्शन होती है, हार्ड हार्ड की और soft soft की। तो इसने क्या पूछा था एग्जामिनर ने, नोट, तो ये वाली रिएक्शन क्या हो जाएगी, सही। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों एलिमिनेट कर दोगे, क्योंकि ए के अंदर क्या है, ए के अंदर पहले वाला जो कि क्या राइट में जा रहा है, दूसरे वाले में भी ए दिया हुआ है तो ए तो होगा नहीं क्योंकि ये तो राइट में जा रहा है, इसने पूछा नोट राइट टू, तो उसके बाद बी तो दोनों के अंदर कॉमन है, बी दोनों के अंदर कॉमन है, हमें देखना क्या था, सी और डी। हमारा तो काम ही ऑप्शन एलिमिनेट करना है दोस्तों, हमारा तो काम ही ऑप्शन एलिमिनेट करना है। अगर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ऑप्शन एलिमिनेट करना सीखो। अच्छा इसको भी देख लेते हैं, वैसे हमने जरूरत तो नहीं थी फिर भी हम देख लेते हैं। ये भाई साहब हार्ड है और ये क्या है, कार्बोनेट भी हार्ड, दोनों हार्ड हार्ड। अब देखिए ये हार्ड है, ये भी हार्ड है, ये टूटना चाहेगा क्या, आप ही बताओ, ये टूटना चाहेगा नहीं टूटना चाहेगा, किसमें टूटने के बाद ये क्या बन रहा है, ये हार्ड और ये क्या है, soft, हार्ड soft. यहां देखिए ये बॉर्डर लाइन केस है, यहां इसके साथ soft है, यहां बॉर्डर लाइन केस है, यहां इसके साथ हार्ड है। अब देखिए इसको कोई चेंज नहीं हुआ, यहां पहले बॉर्डर लाइन था, पहले soft था, अब हार्ड आ गया, बट इसको नुकसान हुआ है, बहुत भारी नुकसान। हार्ड soft किससे, हार्ड हार्ड से, तो ये कभी रिएक्शन आगे नहीं जाएगी, मतलब बी वाला तो दोनों में होगा, बी वाला दोनों में होगा। यहां देखिए soft, कैडमियम भाई साहब soft है, ये रहे यहां दिखाई दे रहे हैं हमको, ये रहे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद सल्फेट, अभी हमने देखा है सल्फेट ये रहा, ये भी क्या है soft, ये सॉरी ये soft है, ये क्या है हार्ड है, और यहां क्या है हार्ड कार, और यहां क्या है soft, hard soft soft hard. तो ये रिएक्शन दौड़ दौड़ के जाएगी, बोली कि मुझे राइट में जाना है, मुझे राइट में जाना है, तो सी वाला होगा सही। यहां देख लीजिए बेरिलियम बेटा और फ्लोरीन तो सबका बाप है, फ्लोरीन तो सबका बाप है हार्ड के केस में, तो ये भी हार्ड, यहां भी हार्ड हार्ड, यहां soft soft, तो ये रिएक्शन नहीं जाएगी। ऑप्शन ए वाला जाएगा और सी वाला जाएगा, सॉरी ए वाला जाएगा और सी वाला जाएगा, जाएगा कौन सा नहीं, बी वाला डी वाला। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, जो नहीं जाएगा। एग्जामिनर ने क्या पूछा था, कौन सा नहीं जाएगा, तो ए वाला तो जाएगा क्योंकि हार्ड हार्ड soft soft बन रहा है। यहां क्या बन रहा है, हार्ड soft, हाँ सॉफ्ट हार्ड, तो ये रिएक्शन नहीं जाएगा, ये जाएगा, ये नहीं जाएगा, ये जाएगा। तो ऑप्शन ए और नॉट फेवर्ड पूछा था कि कौन सा नहीं जाएगा, तो नहीं जाने में दूसरा बी ऑप्शन और साथ में कौन सा रहेगा, डी ऑप्शन। ये क्या करेंगे, नहीं जाएंगे फॉरवर्ड के अंदर। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, B and D. Right option क्या हो जाएगा, बी एंड डी, क्योंकि एग्जामिनर ने पूछा था कौन सी राइट में नहीं जाएगी, पहली जाएगी, पहले के ऑप्शन में दो एलिमिनेट कर लिए, और सी डी वाला जाएगा, क्योंकि डी वाला देखिए, डी वाला कभी नहीं जाना चाहेगा, क्योंकि यहां भी हार्ड है, यहां हार्ड है, यहां हार्ड सॉफ्ट बन रहा है। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी के साथ क्या आ जाएगा हमारे पास, बी के साथ हमारे पास डी आ जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much.